गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज कर रहे हैं बच्चों हम लोग Class-10 maths nios का चैप्टर नंबर 6 Quadratic Equations. आज हम करेंगे इसकी Ex-6.3। तो पढ़ते हैं और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। Solve the equations using factor method. कह रहा है आपको ये इक्वेशन सॉल्व करनी है फैक्टर मेथड से। देखिए करते कैसे इसको, पहले मैं इसका बच्चे सेकंड पार्ट कर रहा हूँ, फिर फर्स्ट पार्ट करेंगे। ओके, तो देखिए सेकंड पार्ट करते हैं, इससे आपको जल्दी समझ में आएगा। X square plus three x minus का eighteen is equals to zero. Solve करने का ये मतलब है बच्चे, यहाँ पे ये बोलना चाहते हैं कि आपको एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। तो उसको फाइंड करने के लिए हमारे पास जो तरीका है वो उन्होंने दिया है कि इस तरीके से फाइंड कीजिए फैक्टर मेथड से। तो बस हम वो तरीका लगाएंगे और एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे। ठीक है, तो ये है उनका सॉल्यूशन कहने का मतलब कि इक्वेशन को सॉल्व करने का मतलब क्या कहना चाह रहे हैं वो। तो देखिए इसको सॉल्व करने के लिए बच्चे आपने सबसे पहली बात जो ध्यान में रखनी है वो ये कि यहाँ पे तो क्वेश्चन बिल्कुल सही ढंग से अरेंज करके दिए गए हैं। सबसे पहले आपने देखना है क्या सबसे बड़ी जो पावर है वो फर्स्ट पोजीशन पे है, तो आप देख रहे होंगे कि है, सभी में है, यहाँ पर भी है, और आप देख रहे होंगे सभी में देखिए एक्स स्क्वायर सबसे पहले, इन सभी में सबसे पहले एक्स स्क्वायर। फिर आपने चेक करना है उसके बाद उससे जस्ट छोटी पावर है, देखिए यहाँ पे एक्स की पावर 2 है, यहाँ पे एक्स की पावर 1 है, वो भी है, फिर एक्स की पावर 0। तो ये बिल्कुल सही ढंग से अरेंज हो रखा है, एक्स स्क्वायर फिर एक्स और फिर नॉन एक्स। ठीक है, तो ये अरेंजमेंट बिल्कुल सही है। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे। अब हमने जो सबसे लास्ट वाला जो टर्म आया 18, उसको फर्स्ट से मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट पोजीशन पे कोई नंबर है नहीं है, तो मतलब 1 मानेंगे हम लोग। तो ये आ जाएगा कितना, एटीन वन ज़ा एटीन। अब आपने क्या करना है, इस 18 को दो पार्ट में तोड़ना है। दो पार्ट मतलब इसके दो फैक्टर में तोड़ना है इसको। फैक्टर मतलब ऐसे दो नंबर्स में जिन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करूं तो 18 आ जाए। ठीक है, तो आप सारे फैक्टर लिख दीजिए। जैसे सबसे पहले 1 से शुरू करते हैं, 1 into eighteen eighteen, two into nine eighteen, three into six eighteen. इसके बाद क्या आता है, 4 के टेबल में 18 नहीं आता, 5 के नहीं आता, 6 के टेबल में 18 आता है, वो यहाँ पे आ चुका है। 7 में 18 नहीं आता, 8 में नहीं आता, 9 में वो आ चुका है। मतलब आगे पीछे लगेंगे ना तो एक ही बात होगी। जैसे मतलब टू नाइन ज़ा करूँ या नाइन टू ज़ा करूँ तो वो यहीं पे शामिल हो गए सर। तो बस ये हमारे टोटल फैक्टर आ गए। तो ये पेयर बन गए। देखिए एक पेयर बना हमारा 1 18 का, दूसरा पेयर बना 2 9 का और तीसरा पेयर बना 3 6 का। तो यही तो हम कह रहे थे कि 18 को दो पार्ट में तोड़िए, हमने तोड़ दिया उसको। और मल्टीप्लाई करने पे सबको 18 आ रहा है, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन वन ज़ा एटीन। अब नेक्स्ट स्टेप, अब हम इसमें से पेयर कौन सा उठाएं ये डिसाइड करता है ये साइन। ये साइन कह रहा है कि जो दो फैक्टर आपने लिए, जो दो जो दो पार्ट आपने बदले, उनको माइनस करने पर थ्री आ रहा है क्या? तो हम देखेंगे किन दोनों को माइनस करने पे थ्री आता है। एटीन माइनस वन सेवनटीन होता है, तो ये तो नहीं है। नाइन माइनस टू सेवन होता है, ये भी नहीं है। सिक्स माइनस थ्री थ्री होता है, ये है हमारा सही वाला पेयर जिसको जो हमें चाहिए। तो बस अब इसको हम यहाँ पे प्लेस करेंगे। तो एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट लगाएंगे, सबसे पहले सिक्स एक्स लिखेंगे और फिर माइनस थ्री एक्स लिखेंगे, minus eighteen is equals to zero, क्योंकि हमें क्या करना था, सिक्स थ्री ज़ा एटीन होता है और सिक्स माइनस थ्री थ्री आता है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया इसको ब्रैकेट लगा के। एक्स स्क्वायर ब्रैकेट खोलेंगे तो ये हो जाएगा six x minus three x और माइनस का eighteen is equals to zero. अब दो दो के पेयर बनाएंगे, दो टर्म्स को एक पेयर में फिट कर देंगे। इन दोनों में देखिए कॉमन क्या आ रहा है, एक्स यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो मैंने एक एक्स बाहर ले लिया। हमेशा छोटी पावर कॉमन ली जाती है, क्योंकि आप देख रहे होंगे एक्स स्क्वायर इसके पास है, यहाँ पे एक्स की पावर टू है, लेकिन यहाँ पे एक्स की पावर तो वन है, तो ये बंदा तो एक दे सकता है लेकिन ये बंदा दो नहीं दे सकता ना। जैसे मान लीजिए दो बंदे हैं और वो दोनों कंट्रीब्यूट कर रहे हैं पार्टी के लिए पैसे, तो मतलब दोनों ने क्या करना है, दोनों ने थोड़ा थोड़ा पैसे मिलाने। तो मान लीजिए एक पे दस है, एक पे पाँच है, तो बताइए कंट्रीब्यूशन अगर बराबर किया जाएगा तो पाँच रुपयों का तो किया जाएगा, क्योंकि इसके पास तो दस है, ये तो दस तक दे सकता है, लेकिन ये बंदा केवल पाँच दे सकता है। तो बोलेगा ऐसा नंबर लिया जाए जो सभी के पास अवेलेबल हो, ऐसे इतने पैसे लिए जाए सभी के पास अवेलेबल हो। तो पाँच ऐसा रुपया है जो इसके पास भी है और इसके पास भी है, तो दोनों उतने पैसों का कंट्रीब्यूशन करेंगे जो सबको मौजूद, सबके पास मौजूद हो, और सबसे के पास मौजूद जो होगा वो सबसे कम पैसा होगा। तो कम वाला पैसा सबके पास होता है, लेकिन ज़्यादा वाला पैसा तो सबके पास नहीं होगा ना। वैसे ही यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर इसके पास भी था लेकिन इसके पास तो नहीं था, तो इसलिए छोटी पावर हम कॉमन लेते हैं क्योंकि वो दोनों में मौजूद होती है। तो यहाँ पर देखिए क्या बचेगा, दो में से एक बाहर आ गया तो एक ही बचेगा, और एक ही एक्स था वो बाहर आ चुका है तो केवल सिक्स बचेगा। माइनस, अब मैंने माइनस कॉमन ले लिया बचे तो अंदर के साइन ना सारे रिवर्स हो जाएंगे। अभी बताता हूँ आपको कैसे। सबसे पहले देखिए इनमें कॉमन क्या है, यहाँ पे थ्री कॉमन है और एटीन को मैं सिक्स इंटू थ्री कह सकता हूँ, तो यानी इसके पास भी थ्री मौजूद है, तो मैंने थ्री कॉमन ले लिया, तो यहाँ थ्री बाहर आ चुका है तो बचेगा क्या, केवल एक्स, और ये सिक्स थ्री ज़ा एटीन था, थ्री बाहर आ चुका है तो ये बचेगा सिक्स। और देखिए जब मैंने माइनस बाहर कॉमन लिया तो अंदर के सारे साइन उल्टे हो जाएंगे, तो यहाँ पे साइन माइनस का था तो प्लस का हो जाएगा, देख रहे हैं आप, माइनस का साइन था तो प्लस का, क्योंकि हमने माइनस कॉमन ले लिया। अब आप देखेंगे ये दोनों एक जैसे आपको दिख रहे होंगे, और अगर ये नहीं आ रहे एक जैसे तो मतलब गलत हो चुका है, तो आप उसको फिर से चेक करेंगे कि उसको करेक्ट करेंगे। अगर आपको ये दोनों एक जैसे नहीं आ रहे हैं तो मतलब गलत हो चुका है, ठीक है। अब इन दोनों को कॉमन ले लेंगे, ये दिख रहा है आपको, ये पूरी एक टर्म है, ये पूरी एक टर्म है, इसमें ये भी आ रहा है, मतलब इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, तो इसको बाहर निकाल लिया हमने। अंदर क्या बचा, एक एक्स और एक बचा यहाँ पे minus three is equals to zero. तो बस एक आ गया फैक्टर हमारा x plus six is equals to zero, और एक आ गया हमारे पास क्या, x minus three is equals to zero. इसके आगे भी कर सकते हैं आप चाहे तो।
तो ये करेंगे हम लोग, सिक्स को उधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स और minus three is equals to zero, तो थ्री को राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो ये हो जाएगा थ्री। तो दो फैक्टर आ गए हमारे कौन से, माइनस सिक्स एंड थ्री। यही हमें निकालने के लिए कहा था, कहा था ना एक्स की वैल्यू निकालने के लिए कि सॉल्व कीजिए। तो ये माइनस सिक्स और थ्री ये वो वैल्यूज़ हैं असल में कि जो आप यहाँ रखेंगे ना तो ये पूरी की पूरी इक्वेशन जीरो हो जाएगी। तो इसको, इसके वो कह रहा है कि सॉल्व कीजिए इसको, तो केवल सॉल्व का ऐसे भी बोल सकता था, इसके रूट निकालिए, इस तरह से भी बोल सकता था, ठीक है। तो बात यही है कि आप यहाँ पर इन वैल्यूज़ को रखें तो ये पूरा का पूरा जीरो हो जाता है, तो यही इसका सॉल्यूशन कहलाएंगे। तो ये नंबर को सॉल्यूशन कहते हैं हम लोग कि ये इसका इक्वेशन का सॉल्यूशन है। ओके, तो अब करेंगे इसका सेकंड पार्ट, ठीक है, सॉरी सेकंड तो हम कर चुके थे, अब देखते हैं इसका फर्स्ट, थर्ड पार्ट देखते हैं, फिर फर्स्ट को फिर करेंगे। ओके, तो ये देखिए थर्ड पार्ट क्या है, three x square minus four x minus seven is equals to zero. सबसे पहले आपको क्या कहा था कि आप देखिए अरेंजमेंट सही है, बिल्कुल सही है, एक्स स्क्वायर पहले है, एक्स बाद में है और सेवन सबसे लास्ट में बिना एक्स वाला। अब आपने फर्स्ट और लास्ट का मल्टीप्लाई करना है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, इनको दो पार्ट में तोड़ना है आपने। सबसे पहले फैक्टर बना लीजिए, one into twenty one, two के टेबल में आता नहीं, थ्री के टेबल में आता है, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, फोर में नहीं आता, फाइव में नहीं आता, सिक्स में नहीं आता, फिर सेवन में आता है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो ये तो यहाँ आ चुका है। और उसके बाद एट में नहीं आता, नाइन में नहीं आता, टेन में नहीं, इलेवन में नहीं, ट्वेल्व में नहीं और थर्टीन में नहीं, फिर ये किसी का टू टाइम्स भी नहीं होता, तो सीधा हम ट्वेंटी वन पे चलेंगे, ठीक है। तो दो ही फैक्टर ये आ गए हमारे पास, दो पेयर आ गए हमारे पास, इक्कीस एक सात तीन। कौन सा वाला उठाना है ये साइन बताएगा आपको कि जिनको माइनस करने पर फोर आ जाए। तो देखिए इनको माइनस करने पे फोर आता है क्योंकि इक्कीस में से एक गया था तो बीस बचता है, तो सेवन माइनस थ्री कितना होता है फोर, तो हम ये वाला उठाएंगे, तो three x square minus seven x minus three x minus seven is equals to zero. बाकी पूरी की पूरी इक्वेशन वैसी रहेगी, बस इसकी जगह पे हमने रिप्लेस करना है इसको, तो बाकी माइनस का साइन वैसा ही है, देखिए केवल इसकी जगह पर हमने इसको इस तरीके से लिख दिया है। ओके, ब्रैकेट ओपन करेंगे, ध्यान रखेंगे माइनस बाहर है तो अंदर के सारे साइन बदल देगा, minus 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 plus minus seven is equals to zero. अब दोनों का पेयर बनाइए, दो दो का, देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, इन दोनों में से केवल एक्स कॉमन आ रहा है, यहाँ बचेगा थ्री और दो एक्स में से एक एक्स, माइनस एक ही एक्स था वो बाहर आ गया तो केवल सेवन, और यहाँ पर प्लस दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, देखिए ना तो एक्स दोनों में और थ्री और सेवन में से भी कुछ भी कॉमन नहीं है, तो हम क्या ले लेंगे वन, तो यहाँ पे क्या बचेगा थ्री एक्स और माइनस का seven is equals to zero. अब देखिए दोनों एक जैसे आ रहे हैं कि नहीं, तो इनको कॉमन ले लेते हैं, और बचेगा कितना, x plus one is equals to zero. Compare करेंगे इसका, three x minus seven is equals to zero पर three x is equals to seven, minus इधर जाके प्लस हो जाएगा और x is equals to seven by three, यहाँ मल्टीप्लाई में था डिवाइड में चला जाएगा, x plus one is equals to zero पर x is equals to minus one. तो दो रूट हमारे पास कौन कौन से आ गए, seven by three comma minus one, या इसके दो फैक्टर आ गए हमारे पास कौन से, सेवन बाई थ्री और माइनस वन। अब करते हैं इसका fourth part, twenty five x square minus ten x plus one is equals to zero, ठीक है। अच्छा ये तो फिफ्थ पार्ट हो गया, कोई बात नहीं, ये इसका फिफ्थ पार्ट कर लेते पहले, इसको फिफ्थ लिख देते। Twenty five x square minus ten x plus one. सबसे पहले अरेंजमेंट बिल्कुल सही है, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ट्वेंटी फाइव वन आ जाएगा कितना, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव के ऐसे फैक्टर करेंगे हम लोग जिनको पहले फैक्टर कर लीजिए, वन के टेबल में one into twenty five, two में नहीं आता, थ्री में नहीं आता, फोर में नहीं आता, फिर फाइव में आता है, फाइव इंटू फाइव। उसके बाद ये five six seven eight nine ten eleven twelve में नहीं आता, थर्टीन में नहीं, फिर सीधा ट्वेंटी फाइव पे चलेंगे। तो ये दो, इसके रहे दो पेयर, इक्कीस पच्चीस एक और पाँच पाँच। क्या करेंगे, वो बोल रहा है जिनको प्लस करने पर टेन आ जाए, इनको प्लस करने पर टेन आता है, देखिए तो हो जाएगा कितना, twenty five x square minus five x plus five x plus one is equals to zero. Twenty five x square minus five x minus अंदर गया तो साइन सबके बदल दिए, plus one is equals to zero. दोनों का पेयर बनाइए, एक तो x कॉमन आ रहा है और देखिए फाइव दोनों में कॉमन आ रहा है। कैसे, ट्वेंटी फाइव को आप फाइव इंटू फाइव लिख सकते हैं, तो एक फाइव हमने बाहर ले लिया तो यहाँ बचेगा केवल फाइव और एक बचेगा x, और माइनस पूरा का पूरा फाइव एक्स बाहर आ गया तो यहाँ पे केवल बचेगा वन। माइनस में दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, माइनस वन कॉमन लेंगे, अंदर सबके साइन उल्टे कर देगा, माइनस रिवर्स हो जाएंगे साइन, ये हो जाएगा, ये प्लस था ये माइनस हो गया, ये माइनस था ये प्लस हो गया। अब देखिए दोनों एक जैसे आ रहे हैं तो हम इसे करेंगे फाइव एक्स माइनस वन को हम कॉमन ले लेंगे, अंदर बचेगा five x minus one is equals to zero. अब दोनों का कंपैरिजन करेंगे, five x minus one is equals to zero पर five x is equals to one, तो x is equals to one upon five. ये भी ऐसा ही आएगा क्योंकि दोनों सेम ही दिख रहे होंगे आपको, तो five x is equals to one, x is equals to one by five. तो इसके दो फैक्टर आ गए हमारे पास, वन बाई फाइव और वन बाई फाइव। अब करते हैं इसका फोर्थ पार्ट जो छूट गया था, x square minus five x minus six is equals to zero. आपको फर्स्ट और लास्ट का मल्टीप्लाई करना है क्योंकि अरेंजमेंट बिल्कुल सही है। तो सिक्स के ऐसे फैक्टर जिनको पहले फैक्टर कर लीजिए, वन सिक्स ज़ा फिर टू इंटू थ्री और फिर टू के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आ ही चुका है, फोर में नहीं, फाइव में नहीं, फिर सिक्स में, बस ये दो पेयर बने हमारे पास। इन अब देखिए माइनस करने पर फाइव आ जाए, ये बोल रहे हैं माइनस करने पर फाइव आ जाए, तो इसको देखिए सिक्स माइनस वन कितना आता है, फाइव आता है, तो बस यही कह रहा है। तो x square minus six x minus one x, तो छः में से एक गया तो पाँच ही आता है, minus six is equals to zero. तो एक्स स्क्वायर माइनस क्या करेंगे, सिक्स एक्स माइनस का हो जाएगा प्लस और minus six is equals to zero. X common लेंगे इन दो में तो बचेगा अंदर एक्स माइनस सिक्स और प्लस वन कॉमन लेंगे, यहाँ भी बचेगा x minus six is equals to zero. दोनों में देखिए कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा एक्स माइनस सिक्स और ये आ जाएगा एक्स प्लस वन। देखिए जब दोनों आपने बाहर कॉमन ले लिए तो क्या बच रहा है, केवल एक एक्स दिख रहा होगा आपको और एक वन दिख रहा होगा प्लस वन, है ना, तो वही हमने यहाँ पे लिखा है। कंपैरिजन करेंगे x minus six is equals to zero पर x is equals to six और x plus one is equals to zero पर x is equals to minus one. ठीक है, ये हो गया इसका फोर्थ पार्ट भी कंप्लीट। अब करते हैं इसका सिक्स्थ पार्ट। देखिए सिक्स्थ पार्ट है four x square minus eight x plus three is equals to zero. तो आप देख रहे हैं अरेंजमेंट बिल्कुल सही हो रखा है। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व के ऐसे फैक्टर कीजिए पहले, one into twelve, two into six, three into four, four के टेबल में आ चुका है, फाइव में नहीं आता, सिक्स में आ चुका है, सेवन में नहीं आता, एट में नहीं, फिर तो सीधा ट्वेल्व में ही आएगा। तो ये रहे इसके पेयर। जिनको प्लस करने पर एट आ जाए, तो देखिए प्लस करने पर एट इन दोनों को आ रहा है, तो ये वाला उठाएंगे हम लोग, four x square minus six x plus two x plus three is equals to zero. तो four x square minus six x minus two x plus three is equals to zero. दोनों के पेयर बनाइए। देखिए इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, इसको हम टू इंटू टू लिख सकते हैं, इसको हम टू इंटू थ्री लिख सकते हैं। तो एक तो दोनों में एक्स कॉमन आ रहा है और एक दोनों में टू कॉमन आ रहा है, तो यहाँ कितना बचेगा, टू एक्स माइनस टू बाहर उठा चुके हम लोग, तो थ्री बचेगा क्योंकि एक ही एक्स था वो बाहर आ चुका है। माइनस का यहाँ पे वन कॉमन लेंगे, अंदर सबके साइन उल्टे कर देगा माइनस। देखिए माइनस कॉमन लेने पे ये टू माइनस का था तो देखिए प्लस का हो गया, थ्री प्लस का था तो माइनस का हो गया। देखिए दोनों कॉमन ले रहे, टू एक्स माइनस थ्री, यहाँ बचेगा two x minus one is equals to zero. तो two x is equals to आ जाएगा थ्री, एक्स इज इक्वल्स टू आ जाएगा three by two. Two x minus one is equals to zero पर two x is equals to one, x is equals to one by two. ठीक, तो ये आ गए इसके फैक्टर्स। अब करते हैं इसका फर्स्ट पार्ट। देखिए फर्स्ट पार्ट जो था बच्चे, उसमें इक्वेशन को पहले हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना पड़ेगा, तब उसको सॉल्व करेंगे। लेकिन देखिए आपको यहाँ पे ये इस तरह की इक्वेशन नहीं दिख रही होगी, दिख रहा है आपको? इस तरह की इक्वेशन नहीं दिख रही है। तो ऐसा करते हैं, पहले हम इसको ना मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ब्रैकेट खोल देते हैं और मल्टीप्लाई कर देते हैं, फिर ये इस तरह से इक्वेशन बनेगा, ठीक है। और फिर जब मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूँगा तो रिजल्ट मेरे पास फिर ऐसा ही तो आएगा। देखिए रिजल्ट ऐसा ही तो आता है बार बार। जब हम इक्वेशन को सॉल्व कर रहे थे यहाँ पे कहीं पर भी देखिए, तो जो हमारे पास लास्ट के जो फैक्टर्स आ रहे थे वो इसी फॉर्मेट में तो आ रहे थे। देखिए दिख रहा है आपको, ये ये फॉर्मेट में, ये देखिए, और यही फॉर्मेट तो इसने दे दिया क्वेश्चन में। देखिए इसने पहले से ही क्वेश्चन को हमें सीधा रिजल्ट तक ही पहुंचा दिया है, रिजल्ट से जस्ट एक स्टेप पहले पहुंचा दिया। देखिए ये आते थे हमारे फाइनल रिजल्ट, उससे जस्ट एक स्टेप पहले यही तो आता था। तो असल में आपको इसको ब्रैकेट ओपन करके मल्टीप्लाई करके फिर ऐसा नहीं करना है कि पहले आप ऐसी इक्वेशन बनाएंगे फिर उसको सॉल्व करेंगे फिर लास्ट में आना तो यही है। तो हम सीधा यहीं से इसका पेयरिंग कर लेंगे कि सबसे पहले हम यहाँ पे इसको कंपैरिजन कर लेंगे इस वाले को, तो ये आ जाएगा two x is equals to minus three, तो x is equals to minus three by two. फिर उसके बाद x plus two is equals to zero पर x is equals to minus two, समझ गए? तो ये थे इसके फैक्टर। तो ये क्वेश्चन असल में हमें आ, पूरा का पूरा खुद ही सॉल्व करके उन्होंने दे दिया है, लेकिन पहले जो क्वेश्चन थे हमें वो इस तरीके से दिए गए थे ऐसे ना, ठीक है। तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग फैक्टर हो सकता था, इसलिए मैंने आपको लास्ट में करवाया कि असल में ज़्यादा आसान था, लेकिन ये जो फैक्टर मेथड है उसमें इसने फिट नहीं होना था। फैक्टर मेथड जो हमारे पास आता था पहले हम वो करेंगे तो फिर उसके बाद ही हमें ज़्यादा अच्छे ढंग से समझ में आता, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसा क्वेश्चन अगर आएगा तो आपको सीधा उसका कंपैरिजन कर देना है ज़ीरो से, ओके। तो ठीक है, ये आज के लिए इतना ही करते बच्चों इस इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे क्वेश्चन। Thank you.